Hello Friends, इस वीडियो में हम जानेंगे कि OneCode Application में KYC कैसे Complete करते हैं जहां दोस्तों अगर आप भी अपने OneCode Application में KYC Complete करना चाहते हैं तो इस वीडियो को Last देखिए तो दोस्तों जलिए शुरू करते हैं तो दोस्तों से पहले आप अपना OneCode Application को Open कर लेजिए जैसे ही आप Open करेंगे तो यहां पे आपको अपने Profile Pick पे क्लिक करना है जैसे ही आप Profile Pick पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने ऐसा कुछ Interface दिखेगा उसके बाद दोस्तों यहां पे आपका अपना नाम दिखेगा उसके बाद यहां पे KYC Pending उसके बाद यहां पे Verify Now card में है वही नाम यहाँ पर आपको as tis यहाँ पर इंटर कर लेना है नाम इंटर करने के बाद यहाँ पर आपको अपना जेनर सेलेक्ट कर लेना है उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप अपना date of birth इंटर कीजिए टेटों पर इंटर करने के बाद यहाँ पर आप अपना पैन नमबर इंटर कीजिए पैन नमबर इंटर करने के बाद यहाँ पर अपना एजुकेशन यहाँ पर सेलेट कीजिए कि आप यहाँ पर क्या है तो मैं यहाँ पर आइडियाई सेलेट कर ले रहा हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पे current work experience अगर आपको कोई work experience है तो यहाँ पे आप select कर सकते हैं तो चलिए मैं यहाँ पे one year select कर ले रहा हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पे current annual income आपके कितनी है तो यहाँ पे अपनी income select कर लेजे तो चलिए मैं यहाँ पर one like select कर ले रहा हूँ उसके बाद दोस्तों यहाँ पर interested category to work तो यहाँ पर आप किस category में interest है आपका तो आप यहाँ पर select कर सकते हैं तो चलिए मैं यहाँ पर credit card select कर ले रहा हूँ उसके बाद दोस्तों यहां पर मैं चलिए और यहां पर कुछ उसके बद मैं यहां पर Bill Payment सेलेट करे रहा हूं Insurance सेलेट करे रहा हूं उसके बद ओके कीजिए उसके बद दोस्तों यहां पर आपको Save Details पर क्लिक करना है जैसे आप Save Details पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप से बोलेगा यहाँ पे इलाव करने के लिए तो यहाँ पे आपको इलाव कर देना उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको एक अपनी सेलफी अपलोड करनी है तो यहाँ पे आपको टेक सेलफी पे क्लिक करना है टेक सेलफी पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे इसको आपको सेट कर सकते हैं इधर जैसे आप करना चाहिए उसके बाद यहाँ पे चेक मार्ग पे क्लिक करना है जैसे आप टिक बार पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो है आपका फोटो अपलोड हो जाएगा उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको कांटी निव बटन पर क्लिक करना है जैसे आप Continue बटन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने ऐसा कुछ इंटरफेस दिखेगा दोस्तों यहाँ पर आपको अपना सिगनेचर करना होगा सिगनेचर करने के बाद यहाँ पर आपको Submit बटन पर क्लिक कर देना है जैसे आप Submit बटन पर क्लिक करेंगे तो आपका KYC यहाँ पर वेरिफाई हो जाएगा और यहाँ पर आपके सामने आजाएगा KYC वेरिफाईड दोस्तों इस तरह से आप भी अपना KYC कम्पलीट कर सकते हैं दोस्तों आसा करता हूँ आज की वीडियो आपके लिए helpful रही है कि प्लीज वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए मैं ते नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक केर